हेलो एवरीवन, आप सभी को Asha Ideal Cooking में स्वागत है। तो आज हम तैयार करेंगे आड़ मछली और तुराई की रेसिपी, और इसे तैयार करना बहुत ही आसान है और ये झटपट बनके तैयार होती है। एक ही पॉट में सब्ज़ी और मछली को किस तरह से तैयार किया जाती है वही हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आड़ मछली हमने ले लिया, इसे अच्छी तरह से काट कर धो कर ले लिया। उसके बाद हमने जो तुराई ले लिया वो हम मछली के ऊपर डाल देंगे। तो इसी तरह हम सारे मछली के ऊपर डाल रही हूँ तुराई को। तो दो तुराई है, दो तुराई को हम काट कर ले लिया। तो इस तरह से हमने काट कर ले लिया, देखिए। तो ना ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला है, तो इस तरह से हमने काट लिया। मछली छोटी है तो इसीलिए तुराई के टुकड़े भी हमने छोटी साइज़ के किया। तो स्वाद अनुसार नमक डाल दिया और हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर है ये, मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। धनिया और जीरा की पाउडर है यह। तो एक साथ हमने धनिया और जीरा को भून कर पाउडर कर ले लिया, वो हम डालकर अच्छी तरह से इसी तरह मिला रही हूँ। बहुत ही अच्छी तरह से हमें मसाला के साथ कोट कर ले लेना है। तो हमने कोट कर लिया और इसे एक साइड पे रख देती हूँ। यहाँ पर कढ़ाई गर्म हो गई और उसमें हम सरसों के तेल डाल दिया। और देखिए तेल भी बहुत ही अच्छी तरह से गर्म हो गई, उसमें ये प्याज डाल दिया। तो एक प्याज को पतला कर काट कर ले लिया, वही प्याज डालकर बहुत ही अच्छी तरह से भून लेना है हमें तेल के साथ। तो देखिए प्याज की कलर भी थोड़ा चेंज हो गई और हमें इस तरह की प्याज चाहिए। आपको हम नज़दीक से दिखा देती हूँ। तो देखिए इस तरह से बने, तो ये थोड़ा लाल भी हो गई। अब हम इसमें डाल देंगे ये मछली और तुराई। तो बहुत ही अच्छी तरह से हमें तेल और प्याज के साथ भून लेना है मछली को इसी तरह। तो जितना हम भुनाई करेंगे उतनी ही ये स्वादिष्ट बनेंगे। तो तुरंत तेल में डालने के बाद ही हमें इसी तरह अलट पलट कर देना है। थोड़ी देर हो जाएंगे तो मछली टूट जाएंगे, तो इसे कवर कर हमें थोड़ी देर के लिए पका लेना है। तो थोड़ी देर पकने के बाद हम हल्की हाथों से इसे एक बार फिर से पलट देंगे। तो ज़्यादा हम नहीं अलट पलट करेंगे, नहीं तो मछली टूट जाएंगे। तो बस इतना ही हो गई। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो उबले हुए गर्म पानी ही डाल देना। तो हमने गर्म पानी डाल दिया। वही बॉल में जो मसाला लगी थी तो मसाला हमने धोकर पानी डाल दिया, हल्के हाथों से हिला दिया और इसे हम फिर से कवर कर पका लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम में। तो इसी तरह देखिए चार पाँच मिनट हमने पका लिया हाई फ्लेम में। फिर हिला रही हूँ इसी तरह हल्के हाथों से।
तो ऊपर नीचे कर देना है मछली और तुराई को। अब हम ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। तो मछली में थोड़ा ज़्यादा ग्रेवी होंगे तो भी ये खाने में बहुत ही tasty लगेंगे। तो इसी तरह हमने उबले हुए गर्म पानी एक गिलास के करीब डाल दिया और पानी डालने के बाद हम इसे फिर से कवर कर ग्रेवी आधा होने के लिए पका लेंगे। तो फ्लेम हमेशा हाँ हाई फ्लेम में ही मछली को पकाइए, तब भी मछली बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। तो ये देखिए मछली की कारी बन के तैयार हुए, वो भी तुराई के साथ। और हम गैस भी बंद कर देंगे और इसे डिश आउट करेंगे। तो इसी तरह हमने डिश आउट कर ले लिया और डिश आउट करने के बाद मछली को आपको नज़दीक से हम दिखा देंगे। तो देखिए इस तरह से बन के तैयार हुए। तो आप इसी तरह तैयार करके गर्मा गर्म चावल के साथ इंजॉय कर सकती हो। तो हमने तो इसी तरह तैयार कर चावल के साथ मछली को बहुत ही प्यार से खा लिया और ये रियली बहुत ही tasty बना था। आप जब तैयार कर खाएंगे इसी तरह आप खुद ही कहेंगे ऑसम है। थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल में पहली बार आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।